Welcome to Mennta. My name is Pranay Sharma and the topic that we are continuing with is number systems. हमने लास्ट क्लास के अंदर देख लिया था कि नंबर्स का क्लासिफिकेशन क्या है, रियल नंबर्स क्या होता है, इरेशनल नंबर क्या है, रेशनल नंबर क्या है, ठीक है। ये सब चीज़ें हमने लास्ट क्लास में देख ली थी। आज हम जो देखेंगे वो real numbers and their decimal expansion और finding an irrational number between two rational numbers, ये हम कैसे करते हैं, ठीक है। ये इसके कई सारे पार्ट्स आएंगे, तो हो सकता है कुछ जो रोड मैप में मेंशन्ड है वो नेक्स्ट पार्ट में कवर हो, लेकिन हम आप आज बहुत सारी चीज़ों पे बात करने वाले हैं। तो रैशनल नंबर्स के बारे में हमने क्या देखा था, इस डेफिनेशन को क्लियर करते हैं। The numbers whose decimal expansion is either terminating, terminating means अगर जैसे वन बाई टू है, हम लोगों ने रैशनल नंबर के बारे में पढ़ा था पी बाई क्यू होना चाहिए, जहाँ पे क्यू जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, और पी और क्यू इंटीजर हो सकते हैं, क्यू जीरो नहीं होना चाहिए। तो वन बाई टू इसमें फिट बैठ रहा है, ये एक रैशनल नंबर है। अब इसको आप जब आप कन्वर्ट करोगे तो ये कितना हो गया, पॉइंट फाइव हो गया। इसका क्या मतलब होता है कि वन और टू डिवाइड नहीं हो सकता, यहाँ पे डॉट लगा, यहाँ पे जीरो हुआ, यहाँ पे क्या हुआ फाइव टाइम्स टेन हुआ, यहाँ पे रिमाइंडर जीरो आ गया, तो जीरो पॉइंट फाइव आ गया। तो ये क्या टर्मिनेट हो गया इसके बाद में, तो इट इज टर्मिनेटिंग और non terminating recurring. Non terminating recurring means one divided by three, ठीक है। तो वन डिवाइडेड बाई थ्री कितना होता है, आप यहाँ पे क्या करो, इधर ये वन लगा दो, ये हो गया थ्री, पॉइंट लगाया तो जीरो आया, थ्री टाइम्स कितना हुआ नाइन, वन आया, फिर जीरो लगाया, फिर थ्री टाइम्स नाइन, फिर वन, फिर जीरो लगाया, फिर थ्री टाइम्स नाइन, ऐसे ऐसे कर, करते करते चलता जाएगा। तो वन बाई थ्री जो है वो नॉन टर्मिनेटिंग तो है लेकिन रिकरिंग है, रिकरिंग मीन्स रिपीटिंग है, ठीक है। तो it is a rational number, ठीक है। इरेशनल के अंदर क्या होता है, non terminating non recurring. Non terminating और non recurring means root two हो गया, ठीक है ना, या पाई हो गया। पाई वैसे हम लोग लिखते हैं इसको ट्वेंटी टू बाई सेवन, जो कि एक रैशनल नंबर है, लेकिन इसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू है। पाई की एक्चुअल डेसिमल एक्सपेंशन तो three point one four one five something like this, ऐसा ये चलता रहेगा। तो ये नॉन टर्मिनेट, एक तो टर्मिनेट नहीं हो रहा है और रिपीट भी कोई चीज नहीं हो रही है इसके अंदर। रिपीटेशन से ऐसा भी होता है zero one two zero point two one five six seven two one five six seven, हम लोग बड़े बड़े डिजिट जो है वो वापस रिपीट हो रहे हैं तो वो भी हम रिपीटिंग में ही डालेंगे, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि आप यहाँ तक आए और आपने डिसाइड कर लिया कि कोई एक्सप्रेशन जो है वो नॉन टर्मिनेटिंग है तो ये रेशनल हुआ, ऐसा नहीं होगा। आपको एक बार पूरा उसको चेक करना पड़ेगा कि आगे तक क्या रिपीट तो नहीं हो रही डिजिट्स, हो सकता है कॉम्बिनेशन वाइज भी वो कुछ रिपीट करवाने करवा दे, ठीक है। तो ये चीज चेक करनी होती है। फिलहाल एग्जाम में इतना बड़ा नहीं आता, लेकिन ऐसा होता है। तो डेसिमल या तो टर्मिनेटिंग हो गए या नॉन टर्मिनेटिंग हो गए। टर्मिनेटिंग और रिकरिंग हो गए तो रैशनल नंबर में आएगा, और non terminating non recurring irrational में आएगा, और रैशनल और इरेशनल दोनों मिला के रियल नंबर बनते हैं, ये हम जानते हैं। तो पहला केस देखते हैं हम लोग। 0.6 को क्या आप फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हो? बिल्कुल। 0.6 को हमने क्या किया, सिक्स, जैसे इस डेसिमल को हटाया तो नीचे टेन आ गया, तो ये कितना हो गया, इसको लिख सकते हैं थ्री इंटू टू, इसको लिख सकते हैं फाइव इंटू टू, टू से टू कट गया तो ये कितना आया थ्री बाई फाइव, राइट।
यही आंसर हुआ three by five simplified form में। तो yes we can convert it. कितना आसान था ये तो, ठीक है। Next is what will be the numerator when 0.75 is converted into fraction form. तो 0.75 है, डेसिमल हटाया तो क्या है नीचे 100, इसको क्या लिख सकते हैं 25 इंटू थ्री, इसको लिख सकते हैं 25 इंटू फोर, ये कट गया तो न्यूमरेटर कितना आया 3 आया, तो आंसर बॉम्बे आ गया। तो आपको क्या है कि चीजों को एक्सप्रेस करना आना चाहिए। अब आता है नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल, रिकरिंग क्या होता है, ठीक है। चलो, how many times 6 is repeating in 0.66? भाई इनफाइनाइटली मैनी टाइम्स, ठीक है। Just allow me a second people. तो ये कितनी बार रिपीट हुआ है, ये रिपीट हुआ है आपका इनफाइनाइट टाइम्स, ठीक है, ठीक है। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे आप देखो, जैसे x बराबर है 0.666 डॉट डॉट डॉट, बोल दो इसको इक्वेशन नंबर 1। अब मैंने इस इक्वेशन नंबर 1 को क्या किया, 10 से मल्टीप्लाई कर दिया दोस्तों, तो कि इधर कितना हो जाएगा टेन एक्स इक्वल्स ये कितना हो गया 6.666। सर यहाँ पे एक सिक्स तो इधर मूव हो गया तो बाकी तो दो ही सिक्स बचे, लेकिन पीछे डॉट तो है, तो मैंने एक डॉट में से एक सिक्स को यहाँ पे लिख दिया वापस। अब आगे वापस से 3 डॉट लगा दिए, समुद्र में से एक लोटा पानी ले लोगे तो कुछ फर्क थोड़ा ना पड़ेगा, ठीक है। अब मैंने क्या किया, सेकेंड इक्वेशन में से फर्स्ट को माइनस कर दिया, तो यहाँ पे फर्स्ट लिख दूं मैं, ठीक है। ये हो गया 0.666 डॉट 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 माइनस किया, ये कितना हो गया नाइन एक्स, और देखो सिक्स माइनस जीरो तो कितना हुआ सिक्स हो गया, और ये पॉइंट सिक्स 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 ये कैंसिल हो गया, तो x बराबर कितना हो गया six by nine, that means this is three into two and three into three, three से थ्री कट गया तो कितना आंसर आ गया टू बाई थ्री। बस यही तो लॉजिक होता है इन सब चीज़ों का, ठीक है। तो टू बाई थ्री इसका आंसर आ गया, यही हमने सॉल्व किया है, सिंपल सी चीज थी। अब हम नॉन रिकरिंग की बात करते हैं। नॉन रिकरिंग क्या होता है, is it possible to convert root two into P by Q format. यहाँ पे रूट टू आएगा, ये मिसप्लेस हो गया मेरे से, या रूट टू आना चाहिए, ठीक है। अ, जहाँ पे रूट टू की वैल्यू ये है, तो ये कर सकते हैं क्या हम लोग? इसका ऑब्वियस आंसर क्या होगा, नहीं, क्योंकि डेसिमल जो है नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग है तो हम कन्वर्ट नहीं कर सकते। अब इसकी बात करते हैं, जैसे पॉइंट सिक्स है पहला वाला, तो इसका तो जब आप डेसिमल हटाओगे तो सिक्स बाई टेन आ जाएगा, मतलब five, uh, sorry three into two, और ये, अ, फाइव इंटू टू हो गया, टू से टू कट गया तो थ्री बाई फाइव आ गया, ठीक है। What about this 0.6 bar? तो एक काम करते हैं ना अपन 0.6 बार को अपन व्हाइट बोर्ड पे एक बार सॉल्व करते हैं, 0.6 बार कैसे चलेगा, ठीक है। तो let us solve this, just a second, I don't know what went wrong, why it is not changing. या 0.6 बार, बार का मतलब क्या होता है कि it is this six is getting repeated, ठीक है। यही चीज अभी हमने सॉल्व भी करी थी। तो let x equal zero point six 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 dot dot dot, call this as equation number 1, multiply this equation 1 with 10, तो it will be 10x equals 6.666 three dots, equation number second. Second में से फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो 10x equals 6.666 dot dot dot, और ये हो गया x equal 0.666 dot dot dot, ये तो पूरा कैंसिल हो गया आपका, और ये कितना हो गया नाइन एक्स इक्वल सिक्स। तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो x equal six by nine, it will be three into two by three into three, three से थ्री कट गया तो ये हो गया टू बाई थ्री। बस ये इसका आंसर है, यही तो करे two by three. Zero point two three seven ये सॉल्व करते हैं अपन, ठीक है ना। इसका क्या आएगा, जीरो पॉइंट टू थ्री सेवन के ऊपर है बार, तो let x equal zero point two three seven two three seven dot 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 equation number one. अब यहाँ पे क्या होगा, आप इसको कैसे मल्टीप्लाई करोगे, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे, टू थर्टी सेवन इधर आ जाएगा, तो फिर टू थर्टी सेवन वाले चेन जो है वापस रिपीट होगी। तो इक्वेशन वन को मैंने थाउजेंड से मल्टीप्लाई करा। सर ये कैसे डिसाइड किया, क्योंकि मेरे को पता है तीन तीन डिजिट रिपीट हो रहे हैं, तो मैं डॉट आगे जब भी खिसकेगा जब मैं थाउजेंड से मल्टीप्लाई करूंगा। तो ये हो गया thousand x equals two thirty seven point two thirty seven two thirty seven dot dot dot, call this is equation number second. अब आप कर दो सेकंड माइनस वन, तो यहाँ पे एक्स लिखो, ये हो गया zero point two three seven two three seven dot dot dot, इसको सब्ट्रैक्ट किया तो नाइन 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 एक्स आ गया इक्वल्स टू थ्री सेवन आ गया, तो एक्स बराबर कितना हो गया two three seven by nine nine nine, ठीक है, यही आ रहा है two three seven by nine nine nine. अब जीरो पॉइंट टू और थ्री फाइव के ऊपर बार है, ठीक है, जीरो पॉइंट टू और थ्री फाइव के ऊपर बार है, तो इसको let x equal zero point two, ये हो गया three five three five dot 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 equation number one, ठीक है। इसको कैसे मल्टीप्लाई करेंगे सर, क्या इसको टेन से मल्टीप्लाई करें? हाँ, तो पहले टेन से मल्टीप्लाई कर लो, टेन एक्स से मल्टीप्लाई किया जब आपने टेन से, ये हो गया ten x equals two point three five three five dot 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 equation number second. सब सर सब्ट्रैक्ट कर सकते नहीं कर सकते, क्यों? मेरे को हंड्रेड से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसको फर्स्ट को, क्यों? क्योंकि अगर इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आ जाएगा बताओ? हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने पे क्या मैटर सॉल्व हो जाएगा? नहीं हो पाएगा। क्या थाउजेंड से मल्टीप्लाई करने पे मैटर सॉल्व हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे टू थ्री फाइव आ जाएगा, point three five three five, क्योंकि थ्री फाइव तो रिपीट हो रहा है, तो इसको इक्वेशन नंबर थ्री बोल दो। अब सर क्या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं हम? हम कर सकते हैं थ्री सेकेंड इक्वेशन को थर्ड में से, तो यहाँ पे मैं टेन एक्स ऐसे ही लिख देता हूँ, ये कितना हो गया two point three five three five dot dot dot, ये तो कट गया आपका, ये कितना हुआ थाउजेंड में से ये करा तो नाइन नाइनटी एक्स इक्वल्स ये कितना हो गया टू थर्टी थ्री।
So x will be two thirty three by nine ninety, right. देखो आ गया आपका आंसर। तो इस तरह से हमें चीजों को चेंज करते हुए चलना है। रूट टू जो है वो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रेकरिंग है, तो इसको हम इरेशनल बोलते हैं। इसका सॉल्यूशन मैंने आपको करके दे ही दिया है कि कैसे होता है, इसका भी सॉल्यूशन मैंने आपको करके दे ही दिया है कि कैसे होता है। अब ये करते हैं हम लोग कि 0.38 के ऊपर बार है प्लस 1.27 के ऊपर बार है, ठीक है। तो इसका पी बाई क्यू फॉर्मेट क्या होगा, सबसे पहले 0.38 को देखते हैं, बार है जो, तो x equals three eight, zero point three eight, एक मिनट रुको, x equal zero point three eight three eight dot dot dot, इसको इक्वेशन नंबर वन बोलो, इसको डायरेक्ट हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो, ये हो गया thirty eight point three eight three eight dot dot dot, equation number two subtract कर दो, सेकंड माइनस फर्स्ट, तो यहाँ पे एक्स लिख दिया मैंने, यहाँ पे लिख दिया जीरो पॉइंट, ये हो गया थ्री एट थ्री एट, ठीक है, ये तो पूरा कट गया आपका, ये हो गया थ्री एट और ये कितना हो गया नाइनटी नाइन एक्स। तो यहाँ से एक्स बराबर कितना आया thirty eight by ninety nine आ गया, ये इसका आंसर आ गया। इसका कैसे आएगा, इसका मैं दूसरे मार्कर से कर देता हूँ जिससे क्लैरिटी भी रहेगा आपको। वन पॉइंट टू सेवन है, इसको लेट एक्स मान लो, two seven two seven dot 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 first, इसको कैसे मल्टीप्लाई करेंगे हम, हंड्रेड से कर देंगे डायरेक्टली, तो ये कितना होगा वन टू सेवन हो गया point two seven two seven dot dot dot, equation number second. अब क्या करेंगे, वही सेकंड माइनस वन कर दो, तो यहाँ पे एक्स लिख दो, यहाँ पे कितना लिखो आप वन पॉइंट हो गया two seven two seven dot dot dot, जैसे सब्ट्रैक्ट किया हो गया नाइनटी नाइन एक्स और ये कितना हो गया वन ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, क्योंकि ये पूरा पोर्शन तो कट गया। तो एक्स बराबर कितना हो one twenty six by ninety nine. हमें क्वेश्चन में क्या करना है, ऐड ही तो करना है, thirty eight by ninety nine plus one twenty six by ninety nine, तो नाइनटी नाइन तो कॉमन आ गया आपका। अब थर्टी एट और वन ट्वेंटी सिक्स को आपको ऐड करना है, आठ और आठ सोलह ही हो गया फोर्टीन, फाइव और six, one sixty four by ninety nine, sorry one sixty four, ठीक है। तो चीज़ों को सॉल्व करना तो आपको आना चाहिए, नॉर्मल सी चीज़ है। इसको हमें रिप्रेजेंट करना है कि वैल्यू क्या होगा, zero point four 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 dot dot dot, equation number one, let x equals to this, ten x करा तो कितना हुआ four point four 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 dot dot dot, equation number second, second minus first कर लो तो ये कितना होगा टेन एक्स, एक्स यहाँ पे आ जाएगा, ये हो गया four point four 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 dot dot dot, ये हो जाएगा zero point four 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 dot dot dot, ठीक है। सब्ट्रैक्ट किया तो ये तो चला गया, ये हो गया फोर, ये कितना हो गया नाइन एक्स, तो एक्स बराबर कितना हो गया फोर बाई नाइन, कैलकाटा, ठीक है। What is the value of this, क्वेश्चन ज्यादा इसलिए करने हैं। अच्छा, इसको मैं होमवर्क मार्क कर दूं क्या आप लोगों के लिए? ठीक है, this will be your homework. ठीक है, सोल्यूशन मैंने अपेंड कर रखा है, आप चेक कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन क्या होंगे ना, जितने आप खुद से प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा अच्छा है। अब यहाँ पे आप देखोगे तो सेवन एट सिक्स पे बार है, eight six eight six dot dot dot, equation number one, let x equals this. ठीक है, अब यहाँ पे आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लो इसको, तो ये कितना हो जाएगा, सेवन एटी सिक्स, यहाँ आ गया point eight six eight six dot dot dot. ठीक है ना, एक मिनट, इक्वेशन नंबर, सॉरी इसको मैं कंप्लीट डिलीट करके वापस चेक करता हूँ। Zero point seven eight six पे बार है, तो let x equal zero point seven eight six eight six dot dot dot, equation number one, thousand से मल्टीप्लाई कर दो आप फर्स्ट को, तो कितना होगा, seven eighty six point eight six eight six dot dot dot, equation number two. ठीक है, टेन से भी मल्टीप्लाई करो आप, तो कितना हो जाएगा, seven point eight six eight six dot dot dot, equation number, इसको सेकंड बोल दो, इसको थर्ड बोल दो आप। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, सेकंड को सब्ट्रैक्ट करेंगे थर्ड में से, तो इक्वेशन क्या है, thousand x equal seven eighty six point eight six eight six, ठीक है, डॉट डॉट डॉट, और यहाँ पे कितना होगा, ten x equal seven point eight six eight six dot dot dot, eight six eight six वाला तो खत्म हो गया। ठीक है, इसको ऐसे देखा तो अपन ने कितना आया, सेवन सेवेंटी नाइन हो गया, और ये कितना आ गया, nine ninety x, x equal seven seventy nine by nine ninety. Answer option में दिख रहा है आपको, बस वही आंसर है। So thank you so much for your valuable time. Bye bye, take care, stay safe, bye.